pregnancy में जब डिलीवरी की बात आती है तो 80 परसेंट वुमेन चाहती हैं कि उनकी डिलीवरी जो है वो नॉर्मल हो। हाँ, बहुत सारी महिलाएँ ऐसी भी होती हैं जो बाय चॉइस या बाय किसी कॉम्प्लिकेशन की वजह से उन्हें सिजेरियन कराना पड़ता है या उन्हें सिजेरियन ऑप्ट करना पड़ता है। लेकिन जो परसेंटेज ऑफ वुमेन है जो ज़्यादा प्रेफर करती है नॉर्मल डिलीवरी ओवर सिजेरियन, वो बहुत ज़्यादा है। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि आप ऐसा क्या कर सकती हैं जिससे आपकी जो है वो नॉर्मल डिलीवरी हो और आप सिजेरियन से बच सके। वैसे मैं कहूँ तो चाहे डिलीवरी नॉर्मल हो या सिजेरियन, डॉक्टर्स हमेशा यही चाहते हैं कि आपका बेबी और आप जो है हमेशा सेफ रहे। तो कभी भी ये प्रेफरेंस या ये चॉइस मत रखिए कि आपको जो डिलीवरी है वो नॉर्मल ही करनी है या सिजेरियन ही करनी है। आपकी चॉइस होनी चाहिए कि आप सेफ रहे, आपका बेबी सेफ रहे। तो आज की वीडियो में मैं वो सारे पॉइंट्स आपको बताऊंगी जो आप ट्राई कर सकते हैं अपने ऊपर और जिसे आप इम्प्लीमेंट करेंगी तो आपके चांसेस हैं नॉर्मल डिलीवरी के बहुत ज्यादा। तो अगर आप ये सारे पॉइंट्स जो है अच्छे से सुनेंगी, इन्हें अपनी pregnancy में इम्प्लीमेंट करेंगी तो आपकी जो है नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस बढ़ सकते हैं। कोई भी डॉक्टर, कोई भी इंसान ये गारंटी नहीं लेता है कि आपकी डिलीवरी जो है वो नॉर्मल होगी या सिजेरियन। ये टाइम टू टाइम जैसे जैसे बेबी की ग्रोथ होती है, जैसे जैसे आपकी pregnancy ग्रो करती है, वो उस पर डिपेंड करता है। अगर कोई कॉम्प्लिकेशन है या कोई ऐसी प्रॉब्लम है मदर को या उसके बेबी को, तो डॉक्टर्स प्रेफर करते हैं कि इट्स बेटर कि हम सिजेरियन करें ताकि माँ और बच्चा दोनों सेफ रहे। तो चलिए जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताती हूँ आज सारे पॉइंट्स जिससे आप अगर इंप्लीमेंट करेंगी तो आप इंशाल्लाह नॉर्मल डिलीवरी होगी। बट उससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो welcome to my channel. I am doctor Sadaf. I make videos related to pregnancy, child care and parenting on this channel. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो नॉर्मल डिलीवरी के लिए अगर आप चाहती हैं कि आपकी नॉर्मल डिलीवरी हो तो सबसे पहला पॉइंट जो आपको याद रखना है वो है स्ट्रेस को दूर रखना। स्ट्रेस आपको बिल्कुल नहीं लेना। स्ट्रेस जो है एक मेजर कॉज बन जाता है सिजेरियन का, क्योंकि स्ट्रेस की वजह से जो है बॉडी में बहुत सारे चेंजेस आते हैं, बहुत सारे हार्मोनल चेंजेस होते हैं, आपके बीपी फ्लक्चुएशंस होते हैं, जिसकी वजह से डॉक्टर्स को क्या है आपके एंड टाइम पे सिजेरियन करना पड़ जाता है। तो इट्स बेटर कि आप जो है स्ट्रेस से बिल्कुल दूर रहिए। आप कोशिश करिए आप खुश रहें, आप बिल्कुल किसी चीज की परेशानी ना लें। आपको अगर किसी चीज में डर लग रहा है तो उसके बारे में पढ़ें, उसके बारे में समझें और बिल्कुल नहीं घबराएं। सेकेंड पॉइंट है एक्सरसाइज। पता नहीं बहुत सारे लोग हैं जो pregnancy को एक बीमारी की तरह ट्रीट करते हैं, जबकि pregnancy कोई बीमारी नहीं है। आपको कंप्लीट बेड रेस्ट नहीं करना है एक्सेप्ट फ्यू कॉम्प्लिकेशंस। अगर आपकी कोई कॉम्प्लिकेशन है और आपके डॉक्टर ने आपको कहा है कि आपको जो है बेड रेस्ट की जरूरत है तो आप बिल्कुल बेड रेस्ट कीजिए। लेकिन एक नॉर्मल हेल्दी pregnancy में आपको एक्टिव रहना है, आपको बिल्कुल बेड नहीं पकड़ना है क्योंकि pregnancy कोई बीमारी नहीं है। इंजॉय कीजिए इसे, खुल के एंजॉय कीजिए और एक्टिव रहिए, क्योंकि क्या है, जब आप मूव करते हैं, आपकी बेली मूव करती है, आपके साथ साथ आपका बेबी भी मूव करता है। तो जब आपके अंदर मूवमेंट होगी, आप कोई काम करेंगी तो आप, आप फिजिकली एक्टिव रहेंगी तो आपका बेबी जो है वो भी मूवमेंट करेगा, उसकी सर्कुलेशन, उसकी ग्रोथ, उसकी हेल्थ भी अच्छी रहेगी। तो आप जितना फिजिकली एक्टिव रहेंगी, आई एम नॉट सेइंग कि आपको बहुत एक्सर्शन लेना है, बहुत मतलब बहुत ज्यादा फिजिकल एक्टिविटी करनी है, नहीं, बट जो नॉर्मल रूटीन फिजिकल एक्टिविटी है वो आप जरूर करिए। तो आप जो है थर्टी मिनट्स की वॉक स्टार्ट करिए। एक्सरसाइज जो है, अगर आप बहुत ज्यादा वैसे कोई अलग से टाइम नहीं निकाल पा रही है एक्सरसाइज के लिए, तो वॉकिंग जो है सबसे बेस्ट एक्सरसाइज है pregnancy में। आप अगर वॉकिंग स्टार्ट कर देंगी तो उससे बेस्ट कुछ भी नहीं है। तो थर्टी मिनट्स वॉक जो है वो आप करिए। अगर आप स्टार्टिंग में थर्टी मिनट्स नहीं कर पा रही हैं तो टेन मिनट्स से स्टार्ट कीजिए, धीरे धीरे जो है टाइम इंक्रीज कीजिए। वॉकिंग अपने लाइफस्टाइल में इंक्लूड कीजिए। प्लस आप जो है कुछ प्री नेटल एक्सरसाइजेज होती हैं, प्री नेटल योगा आसन होते हैं जो आप ट्राई कर सकती हैं, जो आपकी नॉर्मल डिलीवरी में हेल्प करेंगे, प्लस आपकी बेबी की हेड डाउन पोजीशन लाने में हेल्प करेंगे और बेबी को जो है आपके आ, क्या कहते हैं डाउन मूवमेंट में हेल्प करेंगे। तो आप जो है कुछ एक्सरसाइजेज और योगा जो है ये अपनी लाइफस्टाइल में ऐड कर सकती हैं। नेक्स्ट पॉइंट जो है, जो हम एक नॉर्मल डिलीवरी के लिए अगर चाहते हैं तो वो कर सकते हैं, क्या वो है हेल्दी लाइफस्टाइल। आपको हेल्दी ईटिंग रखनी है। I know pregnancy में बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी होती हैं, मतलब मन करता है हम ये भी खा लें वो भी खा लें, जो हेल्दी नहीं है। तो आपको जो है एक फुल बैलेंस डाइट रखनी है, हेल्दी ईटिंग रखनी है। अगर आपकी क्रेविंग्स हो रही हैं कुछ ऐसी गोलगप्पा खाने की, आलू टिक्की खाने की, तो कोशिश कीजिए कि आप स्ट्रीट फूड ना खा के अपने घर में ही वो प्रिपेयर करें, जिससे क्या है आप उसे हेल्दी वे में प्रिपेयर कर सकते हैं और वो आपको ज़्यादा नुकसान भी नहीं देगा। तो जंक फूड, फ्राइड फूड थोड़ा और स्ट्रीट फूड जो है वो थोड़ा अवॉइड कीजिए और हेल्दी ईटिंग में अपने आप को इंडल्ज कीजिए। तो हेल्दी ईटिंग के बाद एक सबसे और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है, वो होती है हाइड्रेशन। अपने आप को फुली हाइड्रेटेड रखिए। कोशिश कीजिए कि आप दो से तीन लीटर ऑफ वाटर जो है डेली पिए। I know बहुत मुश्किल होता है बहुत सारी फीमेल्स के लिए इतना सारा पानी पीना, लेकिन हम जितना ज़्यादा पानी पिएंगी वो बहुत ज़्यादा आपकी हेल्थ के लिए, आपकी बेबी के हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहेगा। तो आप डिहाइड्रेटेड अपने आप को ना होने दें बिल्कुल भी, क्योंकि ये भी बहुत सी बार एक वजह होती है, बहुत बड़ी वजह होती है कि बेबी जो है नॉर्मली डिलीवर नहीं हो पाता, पानी की कमी। और जो नेक्स्ट पॉइंट है आप कर सकती हैं वो ये है गेट इनफ स्लीप सोना बहुत ज़रूरी है, आराम देना बहुत ज़रूरी है। फीमेल pregnancy के टाइम पे और मोस्टली लास्ट ट्राइमेस्टर में जो है बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है सोने में, पोजीशन ठीक नहीं हो पाती है, बेली बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाता है जिसकी वजह से पेन होता है, लेटा नहीं जाता आराम से। तो आप कुछ ऐसी पोजीशंस ट्राई कर सकती हैं जिसमें आप जैसे अपने नीज के नीचे पिलो रख लीजिए, आप साइड लाइन लेटिए, अपने टमी के नीचे एक पिलो रख लीजिए। कुछ ऐसे पिलो, pregnancy पिलोज आ सक, आते हैं, आप वो भी मंगा सकती हैं, वो पिलो ट्राई कीजिए कंफर्ट के लिए, क्योंकि बॉडी को रेस्ट देना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अच्छे से सोएंगी तो आपकी बॉडी वैसे ही हेल्दी रहेगी और pregnancy में रेस्ट भी बहुत ज़रूरी है। फिजिकली एक्टिव होना, हेल्दी खाना और रेस्ट, ये सारी चीज़ें जो हैं आपकी बेबी की ग्रोथ, आपके बेबी की डेवलपमेंट प्लस एक नॉर्मल डिलीवरी होने के चांसेस को बहुत हद तक इंक्रीज कर देता है। तो अगर आप ये सारी चीज़ें जो है इंक्लूड करेंगी अपनी लाइफस्टाइल में, ये सारी चीज़ों का ध्यान रखेंगी, तो आपके चांसेस जो है नॉर्मल डिलीवरी के वो बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। लेकिन फिर भी आप ये बिल्कुल मत माइंडसेट रखिए कि आपको नॉर्मल डिलीवरी ही हो, क्योंकि बहुत सारी टाइम ऐसा होता है कि आप बहुत ज़्यादा माइंडसेट बना लेते हैं कि आपको नॉर्मल डिलीवरी ही होगी, लेकिन एंड ट्राइमेस्टर में जाके या जब आपका डिलीवरी का टाइम बिल्कुल नज़दीक आ जाता है तब कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेशन या कुछ ऐसी प्रॉब्लम हो जाती है जिससे आपको सिजेरियन करना पड़ता है और वो चीज़ जो है आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दे देती है। तो उस स्ट्रेस की वजह से भी बहुत सारी कॉम्प्लिकेशंस, नई कॉम्प्लिकेशंस जो है वो हो जाती है। जैसे मैं आपको बता दूं कि मेरी डिलीवरी के टाइम भी ऐसा हुआ था कि मैंने पूरे नाइन मंथ्स पूरी हर चीज़ ट्राई की, सारी चीज़ें की, बहुत ज़्यादा फिजिकली एक्टिव रही, बहुत एक्सरसाइज सब कुछ किया मैंने, सिर्फ इसलिए कि मेरा नाइन मंथ के बाद जो डिलीवरी है मेरी वो नॉर्मल हो। बट एंड मोमेंट पे क्या हुआ, कुछ ऐसी कॉम्प्लिकेशंस हो गई जिसकी वजह से मेरी बीपी जो है बहुत फ्लक्चुएट किया, मेरा बीपी बहुत हाई हो गया और एंड मोमेंट पे मुझे सिजेरियन करवाना पड़ा। तो ये सुनते ही कि मुझे सिजेरियन होगा मैं बहुत ज़्यादा घबरा गई थी, जिसकी वजह से मेरा बीपी और शूट कर गया, तो और ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन हो गई मुझे। तो इस चीज़ का बहुत ध्यान रखिए। और आप क्या कर सकती हैं कि आप pregnancy के बारे में, डिलीवरी के बारे में सारी चीज़ें जो है खूब पढ़िए, नॉलेज लीजिए कि क्या-क्या होता है, लेबर पेन कैसे होते हैं, लेबर पेन कितनी देर में आते हैं, सिजेरियन कैसे होता है, क्या कॉम्प्लिकेशन होती है, आप कैसे नॉर्मल लाइफस्टाइल में वापस आ सकती हैं, आप सिजेरियन के बाद अपने बेबी को कैसे, अ, उसकी टेक केयर कर सकती हैं। तो ये सारी चीज़ें अगर आपको पहले से पता होंगी तो आपको इतनी ज़्यादा घबराहट नहीं होगी, आपको इतनी ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी। लेकिन कोई चीज़ अगर एकदम से नई आपके सामने आ जाती है तो क्या होता है, उससे इंसान जो है घबरा भी ज़्यादा जाता है, उसको स्ट्रेस ज़्यादा हो जाता है।
और वो उसे प्रॉब्लम को टैकल करने में थोड़ा सा मतलब उसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। तो आप जो है सब चीज़ के बारे में पढ़िए, जानिए, नॉलेज लीजिए, लेकिन बिल्कुल स्ट्रेस मत लीजिए। ये एक बहुत अच्छा टाइम है जो आपको लाइफ लॉन्ग याद रहने वाला है। तो इस टाइम को एंजॉय कीजिए, इसे बिल्कुल मत घबराइए। और एक बात है, जब आपका छोटा सा बेबी आपके पास आता है ना, तो ये नौ महीने की तकलीफ, ये नौ महीने की प्रॉब्लम, चाहे आपकी जो डिलीवरी है वो नॉर्मल हो या सिजेरियन हो, आपने नौ मंथ pregnancy में, मतलब नाइन मंथ pregnancy में कितनी भी प्रॉब्लम्स फेस की हो, ये सारी चीजें जो हैं बेबी आपकी जब गोद में आता है सब भूल जाते हैं आप, सब एक मतलब सेकेंडरी हो जाती हैं, प्राइमरी सिर्फ आपका बेबी होता है। तो ये है आज की एक वीडियो, छोटी सी, अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा चैनल को। अब आपसे अगली वीडियो में मिलेंगे, बाय बाय।